नमस्ते जी कैसे वाप सब बढ़िये आमस्त मजे में तो फिर आज हम बात करने वाले law of attraction के बारे में law of attraction ने मेरे जिंदेगी में किस तरह से साहिता की मेरा क्या आनुब होए मुझे क्या benefit मिले basically law of attraction की वज़ा से वो मैं आप से share करने वाला हूँ मैंने ओप मैं फोलोवर्स उनको पता नहीं एक जाक की law of attraction क्या है तो जस्त में एक सिंपल सा ओर्विव दे देता हूँ कि जो भी चीज आप पाना चाहते हैं जिस भी चीज के लिए आप डिजायर रखते उसके लिए आप मतलब दिल से बहुत ही ऐसे बहुत है पाइ जीलस मांगते हैं कि अपसे मुद्य करने वाल जाए कि अनुभो आप से उर्यव करने वाला मेरा करने है नहीं वाला कै गवी आंसे इसरा भी तो करने को बीए दूड़ कई दिल अब्स्तों से अब कर दाने कि अब Frank Technically क्यों जाती है कि exact law of attraction किस तरह से work करता है तो सबसे पहले experience की बात करते है ये वो कहाणी है जब मैं engineering में पढ़ता था तो बात है ऐसी है कि भाई मैं third year में था तब मैं बहुत सारे vloggers यूटुबर को देखता था जिनके पास gopro था तो आपको भी पता होगा कि गोप्रो की जो प्राइज है पचीस हजार तीस हजार तक जाती है मैं इतने पैसे इकटा नहीं कर पा सकता था मतलब मेरे पास इतने पैसे नहीं थे तो उस ताइम पर मेरी desire इतनी strong थी कि मुझे चाहिए ही था मुझे पता नहीं था मुझे किस तरह से मिलेगा कैमेरा पर मुझे चाहिए ही था तो हुआ यू कि बेसिकल मैं जहां पर रहता था जिस फ्लैट में रहता था हमारे जो ओनर थे उनके दो से तीन और फ्लैट थे उसी सोसाइटी में मुझे नहीं बता था कि मुझे पईसे किस तरह से आएंगे बट जब मैंने वह फ्लैट लिया बेसिकली आप ये वीडियो चेक कर सकते किस तरह से मैंने वह फ्लैट लिया मुझे बता है किस तरह से मैंने जोगाड ये थे वह फ्लैट पाने के लिए मैंने उस ताइम पर वह तीनो फ्लैट रेंड पर दिये टेनन धुंड कर और उसके उपर का ब्रोकरेश मैंने लिया एक प्लैट के उपर मुझे 10 से 12 आज़ ब्रोकरेश मिला बोलना बहुत ही आसाने पर डिफिकल्ट सिच्वेशन थी बहुत सारे ब्रोकरेश मुझे बहाद से बोलते देयार तू क्या ब्रोकरेश की लाइन में हमारी तरकुसरा आगे वही गरा और बहुत सारे डिफिकल्टीज हुई एक बहुत अच्छा एक्स्पिरेंस हुआ मेरे लाइप में पर मैंने वो तीनों ख्लैट रेंट कर दिये और वो ख्लैट रेंट पर देने की वज़़े से मेरे पास पाई से आए और मैंने 2020 के स्टार्टिंग में फेव में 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 गो पर दो जो चीजे चाहते हो जरूर में अब जिस फिल्म में काम कर रहा हुआ है यह बिडियो इंडिर का में जॉब कर रहा है लगो में एक इंजिनेरिंग बैक्रांड से बिलॉंग करता हूँ तो उसमें बेसिकलि यह था कि आपको स्कुल के बाहर बाहर बैटकर एक पैंप पैरेंट्स लोगों इसे दिखाने और उसके लिए मुझे तीन सो या चार सुरू का इसे कुछ तो ओफर दी तो हुआ यू कि जिस मैं से मैंने कॉडिनेट किया इस जॉब के लिए उन्होंने मेरा रिजूम पड़ा तो बेसिकलि मेरे रिजूम में यह मेंशन था कि मैं एक जैए और मुझे डानुकर को जो है reciproco सीड़ा हुए कि मेरी सुनेया चाहिए कि मेरे इडिटिंग सखी अब मेरे मैंने तरह की हैं मुझे यह मैं के सट रस ओप ऑल है उन्होंने मुझे पास्के चेहलगा तो machines ने मुझे आइप दिखने मुझे बढ़ा हैं मेरी एंट्री वीडियो इडिटिंग फिल में हुई मतलब यह आप समझ सकते गया यार मतलब यह स्टार्ट कहां से हुआ मैंने वाट्साप पर रैंडम मैसेज देखा कि स्कुल के बाहर आपको पैंपलेट बातने हैं और उसकी एंडिंग कहां पर हुई मुझे वीडियो इड इडिटिंग की जर्णी वहां से स्टार्ट हुई अल्दो मेरी इडिटिंग की जर्णी मतलब मेरी जो सॉप्ट्वेर की उपर का नॉलेज वेगरा मेरे खुद के वीडियो इडिटिंग करने से ही हुई बट एक प्रोपेशनल फिल्ट बोल सकते हैं आपकी वहां से अपन अर्निंग कर सकते हैं वो मुझे वहां से जागे समझी तो यह भी मेरे मन में एक इच्छा थी कि यार पैसे आने चाहिए क्योंकि इंजिनेरिंग स्टुडेंट को लगता है यार कुछ तो बदलब इंकम होनी चाहिए तो यह सारा सेनारियो ऑटोमेटिक क्रेट हुआ जब म इंगलिश मते होलता ना होते हैं जाले जाओ यार इस फिल्ड को मैंने और ज्यादे एक्स्प्लोर किया एक रेंडम कानी वाई मैंने उस ताइम पर एक वीडियो भी बनाया यह वीडियो आप देख सकते हैं बेसिकली मैंने एक बुक रिड की थी ती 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 आपको अगर प सच में बोल रहा सच में मैंने एक भाई को रेंडम मैसेज करके रखा था बहु कई काम असेल वीडियो इडिटिंग रिलेटेटर माला सांगा दो तीन दीन बाद उस बंदेगा मुझे रेंडम मैसेज आया कि ब्रो आयाव वन वीडियो इडियो प्रोजेक्ट और उसकी जो मेरे मन में एक ऐसी डिजायर आई कि मुझे युए से वाई गारा क्लाइंट चाहिए या आप अगर वीडियो इडिटिंग शित्र में बिलॉं करते तो आपको पता होगा कि जो फॉरें क्लाइं वो अच्छा पे करते मेरे माइंड में भी आया कि मुझे फॉरें क्लाइंट तो यही कहाणी है वाई यह मुझे यूसे का क्लाइंट बी मिल गया यह पूरी कहाणी है इसलिए मैं आपको बोलत हूँ अगर आपके साथ सिचुएशन भी नहीं होगी वो बिल कि तो चीज आपकी हो सकती हिए जब आपके मन के जो डिजायर हो एक्त माइसे बढ़ें हो त विडियो रखी है इस चीस के उपर फेत रखी है सब चीज होगी बताईएगा यह वीडियो गईसा लगा एक बार लाइक कमेंट सब्सक्राइब अगर इच्छा हो भी तो कर दीजिएगा वाई आसे कुछ बोल नहीं रहा है काई सांगता है वीडियो शेयर होएगा भी कर सब्सक्राइब कर दीजिए और यह आप अपनी जिंदेगी में भी इंप्लिमेट कीजिएगा मैं चाहता था कि इस सीरीज को एक नाम दिव चिट्चाट विद इरश पर मेरे पास इसे बहुत सारे राइंडम कहानी आए मेरे मन को नहीं अच्छा लगा कि क्योंकि वो चिट क्रिया शार्ण खर चिटर जब कर दे़ा तिव चाहता एंचानी आप फिए आप गलवाश नहीं कि थोग open तिव फगा में तो बाुद के बतिया इंश में अीं घनंग झाल